Welcome back to my YouTube channel enjoy English with Bhavya mam. आज हम 11th क्लास की स्नैपशॉट बुक का सेकेंड चैप्टर The Address करेंगे। इसमें क्या बताया गया है कि during the time of world war second जो जर्मन्स थे ना, उन्होंने हॉलैंड पे अटैक किया और जब अटैक किया ना तो वहाँ पर 90% जो रहने वाले लोग थे वो कौन थे? ज्यूज़ थे। तो ये सारे लोग ना इधर उधर भागने लग गए। उसमें एक वुमेन और एक छोटी सी डॉटर बताई है जो हमारी स्टोरी की मेन करेक्टर है। इनको भी क्या किया, इन्हों इनको भी अपना घर छोड़ के जाना पड़ा। तो इन्होंने क्या किया, इसकी जो मदर थी, इस डॉटर की जो मदर थी, वो एक वुमेन को और जानती थी और उसको उन्होंने सारा सामान दे दिया। थोड़े टाइम के बाद इस डॉटर की मदर की डेथ हो जाती है, ठीक है। और जब वार का टाइम थोड़ा सा शांत हो जाता है तब ये जो डॉटर है वो सोचती है कि मैं उस वुमेन से मिल के आती हूँ जिसको मेरी मदर ने सारा सामान दिया था। लेकिन वो जो वुमेन है वो क्या करती है, वो रिफ्यूज़ कर देती है उसको पहचानने से, क्योंकि वो उसको वो सारा सामान वापस नहीं करना चाहती जो उसने ले लिया था। सो, इस स्टोरी में ये दिखाया गया है कि डॉ-, जो डॉटर है जब वो जाती है उससे मिलने के लिए, एक बार जाती है तब क्या होता है, दोबारा जाती है तब क्या होता है, एंड फाइनली रिजल्ट क्या होता है, ये सारा हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। अब देखो इसने बोला है The Address. The Address जो टाइटल है इससे क्या मतलब है? एड्रेस से मतलब ये है कि जो उसकी मदर ने जिस लेडी को सारा सामान दिया था उसका एड्रेस, ठीक है। वो अपनी डॉटर को बताती है कि ये एड्रेस है और इसको मैंने सारा सामान दिया था, और वो एड्रेस क्या है, Mrs Darling 46 Marconi Street. Fine, now let's start the chapter. Do you still know me, I asked. मैंने पूछा क्या तुम मुझे अभी भी जानती हो? The woman looked at me. अब ये देखो, do you still know me, I asked. किसने पूछा? उस डॉटर ने पूछा, ठीक है। किससे पूछा? इस चैप्टर में क्या किया, सीधा हमें कहाँ ले गए कि जो डॉटर है वो कहाँ पहुँच चुकी है, उस लेडी के घर पे पहुँच चुकी है जिसको उसकी मदर ने सामान दिया था। और वो जाके पूछती है क्या तुम मुझे जानती हो? और वो वुमेन कैसे रिएक्ट करती है, वो उसे देखती है सर्चिंगली, एकदम से अजीब सा रिएक्शन देती है, ढूंढती हुई देखती है। She had open the door a chink. Chink यानी थोड़ा सा, वो थोड़ा सा दरवाज़ा खोलती है। I came closer and stood on the step. मैं थोड़ा सा और पास जाती हूँ और कहाँ पर रुक जाती हूँ, स्टेप पे, उसकी जो एंट्री पे जो सीढ़ी होती है वहाँ पर। No I don't know you. वो कहती है नहीं मैं तो तुम्हें नहीं जानती, नहीं जानती हूँ। कहती है I am Mrs S daughter. अब मदर का नेम क्लियर हो गया, कौन है? मिसेस एस। मैं मिसेस एस की डॉटर हूँ। She held her hand on the door as though she want. अब वो क्या करती है, अपने हाथ को ऐसे रखती है कि वो उसको ना खोलना नहीं चाहती है प्रॉपर, ठीक है। और हर फेस गिव एब्सोल्युटली, और उसका जो फेस होता है ना वो कोई भी तरीके का ऐसा साइन नहीं देता। रिकॉग्नाइजेशन का मतलब होता है पहचानना, कि जैसे उसने उसको पहचाना हो, बड़ा अजीब सा रिएक्ट करती है। She kept staring at me in silence. और वो क्या करती है, बिल्कुल ही साइलेंस से मुझे क्या करती रहती है, घूरती रहती है। परहैप्स I was mistaken. और एक सेकंड के लिए तो उसको लगता है शायद मेरे से ही कोई गलती हो गई है।
मैं ही किसी गलत घर में आ गई हूँ। I thought perhaps it is not her, कि शायद ये वो नहीं है जिसको मैं ढूंढ रही हूँ। I had seen her only once, वो कहती है मैंने ना सिर्फ उन्हें एक बार देखा था, फ्लीटिंगली यानी बहुत ही शॉर्ट टाइम के लिए, और वो भी काफ़ी साल पहले की बात है। और इट माइट बी पॉसिबल, ये प्रोबेबिलिटी है, पॉसिबिलिटी है कि मैंने गलत घर की बेल बजा दी है, हो सकता है ना ये। The woman let go of the door and step to the side. अब वुमेन क्या करती है, जो दरवाज़ा होता है ना उसको छोड़ देती है और स्टेप टू द साइड यानी एकदम थोड़ा सा पीछे हट जाती है। अब जब वो पीछे हटती है और थोड़ा सा दरवाज़ा छोड़ती है तो वो क्या ऑब्जर्व करती है कि उसने क्या पहना हुआ है, उसने ग्रीन कलर का बुना हुआ कार्डिगन पहना हुआ है, जो क्यों she was wearing my mother's, मतलब वो किसका था, मेरी मदर का कार्डिगन था जो उसने पहना हुआ है। The wooden buttons were rather pale, और जो कार्डिगन के बटन थे ना, वुडन बटन, वो कैसे हो चुके थे, पीले हो चुके थे। कैसे? फ्रॉम वॉशिंग, धुलने की वजह से पीले पड़ गए थे। She saw that I was looking at the cardigan, वो समझ गई कि मैं किसको देख रही हूँ, कार्डिगन को देख रही हूँ। तो वो क्या करती है, खुद को आधा छुपा लेती है डोर के पीछे, लेकिन मैं समझ गई कि मैं सही घर में आई हूँ। तो मैंने क्या पूछा, well you knew my mother, आप मेरी मदर को जानती हैं, जानती थी। तो वुमेन क्या कहती है, हैव यू कम बैक, तुम वापस आ गई हो, मैंने तो ये सोचा था कि कोई वापस नहीं आएगा। कहती है ओनली मी, सिर्फ मैं ही आई हूँ। A door open and close in the passage behind her. अब पीछे कोई एक डोर है जो खुलती है बंद होती है और वहाँ से क्या आ रही है, एक मस्टी स्मेल आ रही है। मस्टी यानी कोई सीलन की स्मेल आ रही है पीछे से। आई रिग्रेट, ये इग्नोर मारो, नेक्स्ट इस पे आ जाओ वापस। I regret I can not do anything for you. और वो फिर से क्या कहती है कि मुझे बहुत ही रिग्रेट है, मुझे बहुत ही खेद है, दुख है, पछतावा है कि मैं आपके लिए कुछ नहीं कर सकती हूँ। वो कहती है मैं स्पेशली ट्रेन पे आई हूँ, आपसे थोड़ी देर के लिए, फॉर अ मोमेंट मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। वो कहती है कि नहीं, अभी मेरे लिए कन्वीनियंट नहीं है, I can see, I can't see you, फिर किसी टाइम आना, अनदर टाइम। अब वो क्या करती है, she nodded and cautiously close the door, अपना सिर हिलाती है और बिल्कुल ही अलर्ट होके धीरे से दरवाज़ा बंद कर देती है। कैसे? As though no one inside the house should be in disturb, इस तरीके से कि घर के अंदर कोई डिस्टर्ब ना हो, किसी को पता भी ना चले कि कोई आया था। I stood where I was on the step, मैं ना वहीं खड़ी रही, जिस सीढ़ी पे खड़ी थी वहीं खड़ी रही। The curtain in front of the bay window, अब क्या था कि साइड में कोई दरवाज़ा था बालकनी का या कुछ भी होता नहीं गार्डन और उसके बीच वाला दरवाज़ा जो था, सॉरी uh, विंडो जो थी, उस पर क्या लगा हुआ था, कर्टन लगा हुआ था, ठीक है। वो कर्टन ना थोड़ा सा मूव करता है। समवन स्टेयर्ड एट मी, कोई मुझे देख रहा होता है अंदर से। And would then have asked what I have what I wanted. अब शायद वो जो पर्सन वहाँ पर खड़ा मेरे को देख रहा था, उसने शायद किससे पूछा होगा, उस लेडी से पूछा होगा, किससे, मिसेस डार्लिंग से, उससे पूछा होगा कि ये जो बाहर खड़ी है उसको क्या चाहिए। Oh nothing the woman have said, और उस वुमेन ने अंदर से क्या जवाब दिया होगा, नहीं नहीं कुछ नहीं चाहिए, इट वॉज नथिंग, कुछ नहीं है ऐसा।
I looked at the name plate again. अब मैंने क्या किया, दोबारा से उस नेम प्लेट को देखा। डार्लिंग इट सेज, उस पर क्या लिखा हुआ था, Darling in black letters on a white enamel. White enamel यानी वाइट पेंट के ऊपर ब्लैक लेटर से लिखा होता, लिखा हुआ था। And on the jamb a bit higher the number number forty six. अब क्या था, और जो जहाँ पर नेम लिखा हुआ था उसके थोड़ा सा ऊपर और साइड में क्या लिखा हुआ था, नंबर फोर्टी सिक्स। As I walked slowly back to the station. अब क्या हुआ, मेरे को वहाँ से कोई रिस्पॉन्स तो मिला नहीं, उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं वापस कहाँ मूव करने लगी, स्टेशन की तरफ वापस जाने लगी। I thought about my mother. मैंने किसके बारे में सोचा, मैंने ना अपनी मदर के बारे में सोचा। Who had given me the address year ago, जिन्होंने कई साल पहले मुझे ये एड्रेस दिया था। अब ये ना थोड़ा सा पास्ट में जा रही है, वो चीज़ों को याद कर रही है, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी। वो क्या याद कर रही है, वो कहती है कि ये ना तब की बात है जब जो वार का फर्स्ट हाफ पार्ट था तब की बात है। मैं ना घर पे गई हुई थी थोड़े दिनों के लिए, मतलब ये है कि वार से पहले की बात है, और उसकी मदर के पास वो रहने आई हुई थी, मतलब वो कहीं बाहर पढ़ती होगी और वो अपने घर पे कुछ टाइम के लिए आई हुई थी। और मैंने क्या देखा, इट स्टक मी इमीडिएटली, मैंने इमीडिएटली मेरे माइंड में आया कि हमारे रूम में काफ़ी कुछ चेंजेस हैं। क्या है कि काफ़ी सारी चीज़ें मिस्ड हैं। और जब मैंने अपनी मदर को ये बात बताई तो मेरी मदर ना बिल्कुल सरप्राइज़ हो गई कि मैंने इतनी जल्दी ये सब चीज़ें कैसे नोटिस कर ली। तब उन्होंने मुझे बताया किसके बारे में, मिसेस डार्लिंग के बारे में। I had never heard of her but apparently she was an old acquaintance of my mother. वो कहते मैंने ज़्यादा उनके बारे में नहीं सुना था, लेकिन शायद वो मेरी मदर की एक पुरानी जानकार थी, एक्वेंटेंस यानी जानकार थी। Whom she had not seen for years, लेकिन उन्होंने भी अब उनको काफ़ी सालों से नहीं देखा था। She had suddenly turned up. क्या था कि वो जो लेडी थी वो एकदम से टर्नड अप हो गई, एकदम से वापस आ गई। एंड रिन्यूड देयर कॉन्टैक्ट, और फिर से उसने क्या किया, कॉन्टैक्ट बना दिए। Since then she had come regularly. अब क्या होता था कि वो जो लेडी थी ना वो उनके घर पे रेगुलरली आती थी। क्यों आती थी, देखो एवरी टाइम she लीव्स, वो क्यों आती थी, देखो वो ये बोलती थी कि मैं ना इसलिए आ रही हूँ, आपके घर का जितना भी जो सामान है ना, एक्सपेंसिव सामान, एंटीक प्लेट्स हैं, सिल्वर है, कुछ भी है, वो मैं ले जाती हूँ, अपने पास संभाल के रख सकती हूँ, ले रख लेती हूँ, क्योंकि वार की सिचुएशन है, कभी भी हमें छोड़ के जाना पड़ सकता है, तो आपका नुकसान नहीं होगा, मेरे पास संभाल के चीज़ें पड़ी रहेंगी, इसलिए वो आती थी। क्लियर हो गया। Every time she leaves here she take something home with her. अब क्या होता था कि जब भी वो आती थी यहाँ पर अपने साथ अपने घर पे कुछ ना कुछ ले जाती थी, ऐसा मुझे मेरी मदर ने बताया, ठीक है। शी टुक ऑल द, वो क्या ले जाती थी, सारे table silver in one go. Table silver यानी सिल्वर या रेफर्स टू कटलरी सेट, जो भी चम्मच वो कुछ भी हो गया, इन वन गो यानी एक ही बारी में। And then the antique plates, और, और क्या जो ओल्ड एंटीक प्लेट्स होती थी जो वहाँ पर टंगी थी वो भी ले गई।
She had troubled lugging those large vases, यानी कि जो उसको ट्रबल किस में हो रही थी, लगिंग होता है खींचना, उसको खींचने में बड़े बड़े जो फ्लावर पॉट थे, ठीक है, जो वास थे, उसको खींचने में प्रॉब्लम हो रही थी। एंड I am worried, और मेरे को ये टेंशन हो रही थी, किसको हो रही है ये टेंशन, उसकी मदर को हो रही है। कहती है मैं इतनी परेशान होती थी कहीं ये क्रॉकरी उठाते उठाते ना इसके बैक में कोई क्रिक ना आ जाए, कोई चोट ना आ जाए, कोई मुड़ ना जाए, बल ना पड़ जाए। My mother shook her head pityingly, और मेरी मदर क्या करती है, अपना जो सिर है वो कैसे हिलाती है, दया वाली सेंस में हिलाती है और कहती है I would never dare, I would never have dared ask her, मैंने कभी हिम्मत नहीं की उससे कुछ पूछने की। She suggested it to me herself, उसने मुझे खुद से बताया। क्यों हिम्मत नहीं की, क्योंकि उसको ये लगता था कि वो जो है ना मेरे फेवर में बोल रही है, और उस लेडी ने खुद ने उसकी मदर को सजेस्ट किया, इवन इंसिस्ट भी किया कि क्या, कि she wanted to save all my things, वो मेरी सारी चीज़ों को बचाना चाहती है। क्यों बचाना चाहती है कि if we have to live here, अगर हमें कभी यहाँ से छोड़ के जाना पड़ा then we shall lose everything, तो क्या होगा, हम सारा कुछ खो देंगे, इसलिए मैं इन सब चीज़ों को अपने साथ संभाल के रख लूँगी, she says, ऐसा उसने कहा। फिर मैंने अपनी मदर से पूछा, have you agreed with her that she should keep everything, आप इस बात पे एग्री हो गई कि ठीक है सारी चीज़ें तू ले जा। और उसकी मदर चिल्लाती है और क्या बोलती है, एज इफ़ दैट नेसेसरी, मतलब ये उस टाइम पर ज़रूरी था ऐसा करना। And it would simply be an insult to talk like that. और उस तरी उस जिस तरी वे में वो अपनी मदर को बोल रही है, कहती है अगर मैं उस लेडी से ऐसे बोलती ना तो ये तो एक तरीके की उसकी इंसल्ट करने वाली बात थी। And think about the risk, और तुम ये सोचो कि वो लड़की, वो बंदी कितना, वो लेडी कितना बड़ा रिस्क ले रही थी। क्या रिस्क ले रही थी कि हर टाइम जब वो हमारे डोर से बाहर निकलती तो पूरा सूटकेस बैग उठा उठा के जा रही है, वो फंस जाती तो। My mother seemed to notice that I was not entirely convinced, और मेरी मदर समझ गई कि मैं कन्विंस तो हो नहीं पा रही हूँ उनके इन सब बातों से। तो उन्होंने मुझे कैसे देखा, रिप्रोविंगली, मतलब थोड़ा सा डांटते हुए उस लुक में देखा। एंड आफ्टर दैट उसके बाद हमने इस टॉपिक पे कोई बात नहीं की। Meanwhile I have arrived at the station. अब ये देखो, अब वो फिर से स्टेशन पहुंच गई। वो उसके घर से निकली थी, स्टेशन जा रही थी, लेकिन बीच में वो ये सारी बातें याद कर रही थी कि क्या क्या हुआ था, कैसे कैसे मुझे उस डार्लिंग के बारे में पता चला। एंड फाइनली ये सोचते सोचते वो कहाँ पर पहुँच गई, स्टेशन पे पहुँच गई। Without having paid much attention to things on the way. अब जब वो स्टेशन पे पहुंची, कैसे पहुंची, उसने आसपास की चीज़ों पे कोई ध्यान ही नहीं दिया। कोई क्यों ध्यान नहीं दिया, क्योंकि उसका माइंड तो कहाँ था, उन सब मेमोरीज में था, अपनी मदर के बारे में सोचने में था। I was walking in familiar places again for the first time. उस वार के बाद पहली बार मैं इन सब जगहों पर जो मेरे जान, ये फैमिलियर प्लेसेस थे जिनको मैं जानती थी, उस पर पहली बार आई थी ना वो, वहाँ से वार ख़त्म हो गई, ये शिफ्ट हो गए, अब ये यहाँ पर सामान लेने आई तो वार के बाद पहली बार आई। But I didn't want to go further than was necessary. मुझे लगा अब और आगे नहीं जाना चाहिए, जितनी ज़रूरत है उतना ही जाओ। क्यों? क्योंकि I didn't want to upset myself, क्योंकि मैं अपने आप को अपसेट नहीं करना चाहती थी, परेशान नहीं करना चाहती थी उन स्ट्रीट्स को, हाउसेस को देख के जो किससे भरी हुई है, मेमोरीज से भरी हुई है, जो मेरी एक बहुत ही प्रीशियस टाइम की मेमोरीज थी। मैं उनको देखूंगी मुझे दुख होगा, तो मुझे और आगे नहीं जाना। In the train back I saw Mrs Darling in front of me again. और क्या हुआ, जैसे ही मैं ट्रेन में बैठी मैंने अपने सामने किसको देखा, मिसेस डार्लिंग को देखा। रियलिटी में नहीं देखा कहीं, आप सोचो, सिर्फ एक इमेजिनेशन है, ठीक है। और वो क्या कहती है कि मेरे माइंड में क्या आया, again as I had the first time I met her. अब फिर से वो पास्ट में चली गई है। पहली बार जब मैं उससे मिली थी तो जब मैंने उसको देखा था ना, सेम वो वैसे मेरे सामने आ गई। कैसे मिली थी ये देखो। इट वॉज द मॉर्निंग, अब ये फिर पास्ट में जा चुकी है, ठीक है। वो कहती है सुबह का टाइम था। After the day my mother had told me about her, ठीक है। I had got up late, मैं सुबह लेट उठी थी। एंड कमिंग डाउन स्टेयर्स, और सीढ़ियों से नीचे आ रही थी। मैंने ये देखा कि I saw my mother about to I saw my mother about to see someone out, कि मेरी जो मदर है वो क्या कर रही है, किसी को बाय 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 कर रही है, सी ऑफ कर रही है। A woman with a broad bag, और वो जो वुमेन है उसकी बैग कैसी है, बहुत ही ज़्यादा ब्रॉड है, काफ़ी ज़्यादा चौड़ी है। तो वो जा ही रही होती है, तो मेरी मदर क्या बोलती है, दिस इज़ माई डॉटर, ये मेरी बेटी है। She beckoned to me, beckon होता है इशारा करके कहना, थोड़ा हाथ हिला के, ये मेरी बेटी है। और वो जो वुमेन थी उसने क्या किया, उसने अपना सिर हिलाया, अपना सूटकेस उठाया, कहाँ से, कोट रैक के नीचे से। उस वुमेन ने क्या पहना हुआ था, ब्राउन कलर का कोट पहना हुआ था और एक शेपलेस हैट पहनी हुई थी, और वो चली गई। तो मैंने अपनी मदर से पूछा, does she live far away, कि क्या वो बहुत दूर रहती है, क्योंकि मैंने ये देखा कि उसको बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी हो रही है क्या उठाने में, वो जो हैवी सूटकेस उसने उठा रखा है उसको उठा के जाने में बहुत डिफ़िकल्टी हो रही थी। तो मैंने पूछ लिया अपनी मदर से कि क्या ये बहुत ज़्यादा दूर रहती है क्या। तो मेरी मदर ने मुझे क्या बोला, in Marconi street number forty six, remember that, भूलना नहीं है, आपने भी नहीं भूलना है। क्या, मार्कनी स्ट्रीट नंबर 46, ठीक है। आई हैड रिमेंबर्ड इट, तब से मुझे ये नंबर याद है। अब क्लियर हो गया ना कि वो कैसे आ, उससे पहली बार मिली थी, कैसे उसको ये एड्रेस मिला था, उसकी मदर ने क्या बताया था। अब वो कहती है आई हैड रिमेंबर्ड दैट, मुझे ये नंबर याद था, बट लेकिन मैंने काफ़ी टाइम तक वेट किया। कैसे, initially after the liberation, liberation यानी फ्रीडम के बाद, पहले तो क्या था, मेरा ना कोई इंटरेस्ट ही नहीं था इन सब स्टोर्ड स्टफ में, स्टोर्ड स्टफ यानी सारे सामान में जो भी सारा इकट्ठा हुआ पड़ा था।
Naturally I was also rather afraid of it. और एक तो इंटरेस्ट नहीं था, दूसरी मैं थोड़ी बहुत अंदर से डरती भी थी। डरती क्यों थी वो? बीइंग कन्फ्र क्योंकि उसको ये लगता था कि confronted with things that had belong to a connection, कि ये सारी इन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। कन्फ्रंटेड का मतलब होता है फेस करना पड़ेगा, मुकाबला करना पड़ेगा, जो किससे बिलोंग करती है, जिसका कनेक्शन किससे है, दैट नो लॉन्गर एग्जिस्ट, उस चीज़ से जिसका कनेक्शन है जो अब एग्जिस्ट ही नहीं करती है, मतलब उसकी मदर से है जो अब है ही नहीं। Which were hidden away in cupboards and boxes. और ये सारा जो सामान है वो कहाँ पर है? कबर्ड में है, बॉक्सेस में है। और ये जो सामान है ना, वेन होता है बेकार में, ये सामान बेकार में ही वेट कर रहा है कि कोई आएगा और हमें वापस अपनी जगह पे रखेगा। Which had endured all those years because they were things. वो कहते हैं ये सारा सामान बचा रह गया उन सालों में। क्यों बचा रह गया? क्योंकि ये सिर्फ एक सामान था, ये सिर्फ एक चीज़ें थी। But gradually everything became more normal again. लेकिन क्या हुआ, धीरे धीरे सारी चीज़ें नॉर्मल होने लगी। After the war bread was getting to be a light colour. Bread जो थी, डबल रोटी जो थी, वो क्या हो रही थी, लाइट कलर की हो रही थी। There was a bed you could sleep in unthreatened. एक बेड था जिस पे आप बिना किसी डर के सुकून की नींद सो सकते हो। A room with a view you were more used to glance. एक कमरा था जिसमें आपको आदत थी कहीं पर देखने की बाहर। तो मतलब चीज़ें सामान्य हो रही थी। एंड वन डे, और एक दिन मैंने क्या नोटिस किया, आई वॉज क्यूरियस, मैं एकदम से ना क्यूरियस हो गई अबाउट ऑल द पोजेशंस, उन सारी चीज़ों के बारे में, that must still be that address. वो कहती है कि मैं ना ये हो गई कि शायद वो सामान अभी भी वहाँ पर होगा। और मेरे अंदर क्या हुआ कि I wanted to see them, मेरे को ना उनको देखना है, उनको टच करना है, उनको याद करना है। एकदम से वो उत्सुक सी हो गई उन सब चीज़ों के लिए। After my first visit in vain, vain होता है बेकार जाना। अब मिसेस डार्लिंग हाउस की पहली विजिट तो बेकार गई थी, उसने पहचाना नहीं था, दरवाज़ा बंद कर दिया था। तो मैंने क्या डिसाइड किया कि मैं एक बार और जाती हूँ। अब क्या हुआ, वो गई। Now a girl of about fifteen open the door. अब एक गर्ल थी फिफ्टीन ईयर की, उसने दरवाज़ा खोला। वो कौन है? मिसेस डार्लिंग की डॉटर है। I asked हर, मैंने पूछा कि क्या आपकी मदर घर पर हैं? उसने बोला नहीं, my mother doing an errand. Errand मतलब कोई काम करना, छोटे मोटे काम करना, मेरी मदर कोई काम कर रही है, नो मैटर। मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं ना वेट कर लूँगी उनकी। I followed the girl along the passage. अब जहाँ जहाँ वो लड़की जा रही थी मैं पीछे पीछे उसके चलती रही, मैं उसके पाथ को फॉलो किया। तो मैंने क्या देखा, एक ओल्ड फैशन आयरन हनुक्का पड़ा हुआ है वहाँ पर। Candle holder hung next to a mirror, मतलब मिरर के नेक्स्ट में, मिरर के आगे एक क्या पड़ा है, एक कैंडल होल्डर पड़ा है, ठीक है। ओल्ड फैशन आयरन हनुका, हनुका वैसे एक फेस्टिवल के लिए भी यूज़ होता है, और या फिर आप ये कह सकते हो कि कैंडल होल्डर के लिए भी यहाँ पर यूज़ किया गया, वो पड़ा हुआ था। वी नेवर यूज इट, वो कहती है हम लोगों ने इसको कभी यूज़ नहीं किया था। क्यों? क्योंकि ये जो था ना मोर कम्बरसम था। कम्बरसम का मतलब होता है हैवी होना। एक सिंगल कैंडल स्टिक को उठाने की बजाय ये बहुत ज़्यादा भारी था, तो इसलिए हम लोग उसको उठाते नहीं थे। एक चाहिए कैंडल वही उठा के यूज़ कर लेते थे।
Won't you sit down, asked the girl. Girl ने मुझे पूछा कि तुम बैठोगी नहीं यहाँ पर। तो उसने क्या किया, she held open the door of the living room. उसने जो लिविंग रूम का जो दरवाज़ा था वो खोला और मैं अंदर चल गई, पास्ट हर यानी उसको क्रॉस करती हुई, उससे गुजरती हुई मैं अंदर पहुँच गई। I stopped horrified. मैं अंदर गई, मैं एकदम से डर गई क्योंकि मैं एक ऐसे कमरे में थी जिसे मैं जानती भी थी और नहीं भी जानती थी। क्लियर? जानती कैसे थी? क्योंकि वो सारी चीज़ें फैमिलियर थी, और नहीं जानती थी क्योंकि वो किसी और के घर पे इतने टाइम के बाद आ रही हैं। I found my self, मैंने खुद को उन सब सामान के बीच में पाया जिन्हें मैं कभी नहीं देखना चाहती थी, ठीक है। But which oppressed me in the strange atmosphere. लेकिन क्या हुआ कि जब मैं उस, मैंने उन सब चीज़ों को देखा तो एक अजीब सा एटमॉस्फेयर बन गया और उसके बीच में मैंने खुद को दबा हुआ सा पाया कि मैं कहीं दब गई हूँ, बहुत पीड़ित सा फील हुआ उसको। और because of the tasteless way everything was arrange. और वहाँ पर क्या था, हर एक चीज़ बहुत ही अजीब बेढंगे तरीके से टेस्टलेस वे में अरेंज की गई थी। शायद वहाँ का अगली फर्नीचर जो था उसमें से मगी स्मेल आ रही थी। मगी स्मेल मैंने आपको बताया भी था पहले भी कि वो सीलन वाली स्मेल आना। I don't know, मुझे पता नहीं क्या था। But I scarcely dare to look around me, मतलब मेरी हिम्मत ही नहीं हो रही थी कि मैं आसपास देख पाऊँ, लेकिन I have to. The girl moved a chair. अब वहाँ पर जो लड़की थी उसने क्या किया, यानी मिसेस डार्लिंग की डॉटर जो थी उसने एक चेयर को घसका दिया मेरी तरफ बैठने के लिए। मैं बैठ गई। जब मैं बैठी ना तो मेरे सामने क्या था, एक टेबल, एक टेबल थी, ठीक है। टेबल के ऊपर एक वुलन टेबल क्लोथ था और स्टेयर होता है घूरना, मैं उसको घूरने लगी। फिर मैंने क्या किया, हाथ से ना उसको रब किया। तो जब मैंने उसको रब किया तो मेरी जो फिंगर्स थी वो क्या हो गई, गर्म हो गई रब करने से। I found I followed the lines of the pattern. मैंने उसकी जो लाइंस ऑफ द पैटर्न, मतलब जो भी उसका डिज़ाइन था उसको ना फॉलो करने लगी। मैं क्यों करने लगी, क्योंकि somewhere on the edge there should be a burn mark. उसका मानना ये था कि इसके किसी कॉर्नर पे एक बर्न मार्क होना चाहिए जिसको रिपेयर नहीं किया गया। पहले उनके घर पे था तो उसको पता था, तो वो चेक कर रही थी हमारे वाला ही है ना। My mother will be back soon said the girl. Girl क्या कहती है, मेरी मदर जल्दी ही आती होगी, मैंने उनके लिए पहले से ही टी बना रखी है, क्या आप लोगे? तो वो कहती है thank you. I looked up, मैंने ऊपर देखा। The girl put cups ready on the tea table. जो गर्ल है वो क्या करती है, जो कप है चाय के वो रेडी कर रही है टी टेबल के ऊपर। She had a broad back. उसकी भी कैसी है, जब चाय डालते हैं थोड़ा सा झुकते हैं ना, तो उसने क्या देखा, इस बेटी की बैक भी कैसी है, ब्रॉड है, जैसे उसकी मदर की थी। She poured tea from a white pot. और वो क्या करती है, एक वाइट कलर के पोट से टी डाल रही होती है। All it had was a gold border on the lid. और उसका जो ढक्कन होता है उसके साइड में गोल्डन कलर का बॉर्डर होता है। I remembered. She opened a box and took some spoons out. उसने क्या किया, एक बॉक्स खोला और उसमें से कुछ स्पून निकाले। That's a nice box, I heard my own voice. और क्या, और क्या हुआ, कि मुझे ना अपनी ही आवाज़ सुनाई दी। क्या? That's a nice box, कि बड़ा, जैसे हम होता है ना मन मन में बोलते हैं यार ये तो बड़ा अच्छा बॉक्स है। It was a strange voice, कि ना बड़ी अजीब सी आवाज़ थी। As though each sound was different in his room, ऐसे लग रहा था हर एक आवाज़ डिफरेंट है इस कमरे में। Oh you know about them, तुम जानती हो इसके बारे में। She had turn round and brought me my tea. वो थोड़ा सा घूमी, जैसे पहले वो चाय डाल रही थी अब वो घूम के देगी ना उसको, थोड़ा सा टर्न करती है और उसको मेरे आगे क्या लाती है, चाय। She laughed, वो हंसती है, कहती है my mother says it is antique. मेरी मदर कहती है, कौन कहती है, मिसेस डॉर्लिंग की बेटी कह रही है कि मेरी जो मदर है यानी मिसेस डॉर्लिंग कहती है कि ये सामान ना बहुत एंटीक है। We have got lots more, हमारे पास और भी बहुत सारा सामान है। She pointed round the room, और वो इशारा करते हुए रूम की तरफ दिखाती है। सी योर सेल्फ, वो कहती है खुद ही उठ के देख लो, हमारे पास बहुत सारा सामान है। I had no need to follow her hand, वो जो उंगली से इशारा करके दिखा रही है तो वो हमारी जो ये गर्ल है वो क्या कहती है कि मेरे को उसके हाथ को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं ऑलरेडी जानती हूँ विच थिंग्स she mean, कि वो किन चीज़ों के बारे में बात कर रही है। I just looked at the still life over the tea table, मैं सिर्फ किसको देख रही थी, एक ज़िंदगी को जो टी टेबल के ऊपर स्टिल पड़ी है, मतलब बिल्कुल स्टिल यानी विदाउट एनी मूवमेंट पड़ी है। यहाँ पर आप ये भी कह सकते हो कि वो अपनी मदर को रिमेंबर कर रही है जिस जो अब नहीं है, she is still now. As a child I had always fancied the apple on the pewter plate. अब वो क्या कहती है, जब मैं छोटी थी ना तो हमेशा से मैं क्या चाह मैं क्या चाहती थी, ये जो प्यूटर प्लेट होती है, एक वाइट मेटल की प्लेट होती है, उसके ऊपर एप्पल खाना, ये जो है उसका एक बहुत ही बड़ा शौक होता था, ठीक है। तो वो क्या कहती है, वो use it for everything she said. और मिसेस डॉर्लिंग की बेटी कहती है कि हम तो ना इसे हर चीज़ के लिए यूज़ कर लेते हैं। एक बार तो हमने क्या किया था, once we even ate off the plates, हमने इस प्लेट में खाना भी खाया था, देखो ये जो सारी दीवार पे टंगी हुई हैं प्लेट्स, इनके ऊपर। I wanted to so much but it was not anything special. वो कहती है मैं चाहती तो थी कि मुझे ये मिले, लेकिन अब मुझे लग रहा था ये सब चीज़ें मेरे लिए कुछ स्पेशल नहीं है। I had found the burn mark on the table cloth, और फाइनली उसे उस टेबल क्लोथ के ऊपर क्या मिल जाता है, वो बर्न मार्क जिसको वो पहले ढूंढ रही थी। और जब वो मुझे मिल जाता है तो girl look questioningly to me, अब वो उसको थोड़ा सा देखेगी नेचुरली है कि इसको कैसे पता, ये कैसे ढूंढ रही थी, तो वो उस वे में उसको लुक देती है। Yes I said you get so used to touching, वो कहती है हाँ, you get so used to touching all these lovely things in the house you hardly look at them any more. वो कहते हैं कि आपके पास अगर कोई सामान होता है, कोई भी लवली प्रिटी थिंग होती है, डेली आप उसको टच कर रहे हो तो आप हार्डली क्या करते हो, उसकी तरफ नोटिस करते हो, उसकी तरफ ध्यान देते हो। अगर हमारे पास सपोज कार नहीं है, जब कार आ जाती है तो वो हमारे लिए आम चीज़ हो जाती है, हमको ये नहीं होता स्पेशल उस पर ध्यान देते हैं। लेकिन हम कब चीज़ को नोटिस करते हैं, व्हेन समथिंग इज मिसिंग, जब क्या हो कोई चीज़ मिसिंग हो, because it has to be repaid और because you have lent it. For example, वो कहते हैं एग्जाम्पल के लिए मान लो कि हम नोटिस कब करते हैं, जब कोई चीज़ ख़राब हो गई है, रिपेयर के लिए दी है, या फिर आपने किसी से लेंट की है, इस टाइम, अदरवाइज नहीं करते हम notice. Again I heard the unnatural sound of my voice. फिर से ना एक अजीब सी आवाज़ आई मेरे अंदर से। And I went on. I remember my mother once asked me if I would help her. मेरे को ना अब क्या, फिर से वो अपनी मदर को याद कर रही है। वो कहती है मेरे को ना अंदर से आवाज़ आई और मुझे याद आया कि एक बार ना मेरी मदर ने मुझे बोला था कि क्या मैं सिल्वर, सिल्वर समझ में आ गया, वो जो फोक नाइफ ये सारे कटलरी सेट के लिए यूज़ कर रहा है, कि उसको पॉलिश करने में मैं उनकी हेल्प कर दूंगी। ये ना बहुत टाइम पुरानी बात है। और क्या था उस टाइम पे ना शायद मैं बोर हो रही थी और perhaps I had to stay at home, और शायद या फिर मैं घर पे इसलिए थी क्योंकि मैं बीमार थी। लेकिन उससे पहले मेरी मदर ने कभी नहीं बोला था, उसी दिन बोला था कि क्या कर मेरी हेल्प कर दे इनको पॉलिश करन, करने में। I asked हर, मैंने उनसे पूछा, विच सिल्वर she mean, कौन से सिल्वर की बात कर रहे हो आप? एंड she replied, और वो ना बड़े आ, क्या रिप्लाई करती है, that it was कि हमारे स्पून फोक नाइफ इन सब की बात कर रही हूँ। And that was the strange thing, और वो कहते हैं ये इतनी अजीब बात है कि मेरे को पता ही नहीं था कि जिस कटलरी में हम खाना खा रहे हैं वो सिल्वर की है। मतलब जो चीज़ हमारे पास होती है हम उसको नोटिस नहीं करते। उस दिन मुझे पता चला कि ये सारी चीज़ें क्या है, किस चीज़ की बनी हुई हैं, सिल्वर की। The girl laughed again. अब वो गर्ल जो है फिर से हंसती है। वो कहती है I bet you don't know it is either, मैं तुमसे बेट लगा सकती हूँ, तुम नहीं जानती कि ये सब चीज़ें भी चांदी की हैं। I looked intently at her, मैंने सब चीज़ों को बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखा। What we eat with, she asked, और उसने पूछा हम किसके साथ खाते हैं। वेल do you know, हम कि, किसके साथ खाते हैं, मतलब हम किन बर्तनों में खाते हैं, उसने ये पूछा। वेल do you know, तो वो कहती है अच्छा क्या तुम जानती हो। She hesitated, she walk to the side board. अब वो क्या करती है, वो थोड़ा सा हेजिटेट करती है, फिर वो साइड बोर्ड में जाती है and wanted to open a drawer. अब वो अपना ड्रॉर खोल के दिखाना चाहती है कि देखो हम किस चीज़ में खाते हैं। I will look it's here. वो क्या कहती है कि मैं देखती हूँ वो यहीं पर है, इसी साइड पे कहीं पर है। आई जंप अप, मैं एकदम से कूदती हूँ और मैं भूल जाती हूँ, टाइम तो निकल गया मेरी, I have to catch my train, मेरी ट्रेन पकड़नी है मुझे। She had her hand on the drawer, उसका हाथ अभी ड्रॉर पे ही होता है क्योंकि वो सामान निकाल रही होती है। कहती है don't you want to wait for my mother, तुम मेरी मदर का वेट नहीं करोगी? नो I must go, वो कहती है नहीं, आई मेरे को जाना होगा। I walk to the door, मैं क्या कर, वो मैं कहाँ भागती हूँ, डोर की तरफ। The girl pull the drawer open, और जो गर्ल होती है वो क्या करती है, उस ड्रॉर को अभी उसने ओपन ही पड़ा होता है, मतलब वो खुला ही होता है। And I can find my own way, मैं क्या करती हूँ, मैं अपना रास्ता देख लेती हूँ। As I walk down the passage I heard the jingling of spoons and forks, और जब मैं अपने रास्ते जा रही होती हूँ तो मैं क्या सुनती हूँ, मुझे ना एकदम से आवाज़ आती है किसकी, स्पून्स की और फोर्क्स की जिंगलिंग की, मतलब उसने निकाला है उसके हाथ से गिरे हैं कहीं ना कहीं। At the corner of the road I looked up at the name plate, और रोड के कॉर्नर पे मैं खड़ी होकर फिर से मुड़ के उस नेम प्लेट को देखती हूँ जिस पे क्या लिखा होता है, Marconi Street. I had been at number 46 and the address was correct.
But now I didn't want to remember it any more. लेकिन अब मैं इस एड्रेस को याद नहीं करना चाहती। I would not go back there because, वो कहती मैं यहाँ पर अब वापस कभी नहीं आऊँगी, क्योंकि ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं ये किससे जुड़े हुए हैं, मेरी मेमोरी से जुड़े हुए हैं। With the familiar life of former times, जो मेरी उस ज़िंदगी को दिखाते हैं, पूरा अर्ली टाइम की, पुरानी टाइम की ज़िंदगी जिससे मैं बहुत फैमिलियर थी। Instantly lose their value when severed from them, you see them again in strange surrounding. मतलब क्या है कि ये सारी चीज़ें, पुरानी टाइम की जो चीज़ें होती हैं, ये अपनी वैल्यू खो देती हैं। कैसे? सर्व्ड फ्रॉम देम, जब आप उनसे कट जाते हो, सर्व्ड होता है कटना, थोड़े टाइम के लिए आप उनसे कट जाते हो और फिर जब आप उनको दोबारा देखते हो तो उनकी वो चीज़ वो नहीं रहती, इवन वो हमें दुख देती हैं। And what would and what would I have done with them in a small rented room. वो कहती है मैं वैसे भी इन सब सामान का करूँगी भी क्या, क्योंकि अब उसके पास क्या है, एक छोटा सा किराए का कमरा है जहाँ पर the shreds of blackout paper still hung, जहाँ पर श्रेड्स होते हैं टुकड़े टुकड़े होना, कतरे हो जाना किसी की, तो टुकड़े टुकड़े जो ब्लैक कलर के पेपर के वहाँ पर टंगे हुए हैं। आप ये कह लो कि जैसे नहीं होता कि विंडो में हम लोग थोड़ा सा गत्ता फंसा देते हैं, पेपर फंसा देते हैं कि धूप ना आए, तो इस टाइप से एक रेंटेड रूम है जहाँ पर ये सारे विंडो पे टंगे हुए हैं। And no more than a handful of cutlery fitted in the narrow table drawer. और मेरा जो ड्रॉर है जहाँ पर वो रहती है वो बहुत ही छोटा सा है और उसमें क्या होता है, हैंडफुल ऑफ कटलरी यानी मुट्ठी भर ही जो कटलरी है वो मुश्किल से आएगी, उससे ज़्यादा उसमें कुछ नहीं आ सकता। मैं ले जाके क्या करूँगी ये सारे सामान को। I resolve to forget the address, और मैंने ये डिसाइड किया कि मैं इस एड्रेस को हमेशा के लिए भूल जाऊँगी। क्या एड्रेस था? Marconi Street number 46। Of all these things I had to forget, that would not be, that would be the easiest. और मुझे इन सभी को, इन सभी चीज़ों को भूलना ही है और यही मेरे लिए सबसे इजी रास्ता होगा। So this was the chapter and what was the main theme? Theme ये थी इसकी कि we should not live in the past, life is to move on. क्योंकि अगर आप पास्ट में रहोगे, the things which you have left behind, तो आपको ये हमेशा क्या करेंगी, हर्ट करेंगी और उनका आपके जो प्रेजेंट में वो चीज़ें मैटर भी नहीं करनी चाहिए। So this was the chapter. सिर्फ एक मेमोरी रखो आप अपने हार्ट में, लेकिन उनको अपने ऊपर हावी मत होने दो, अपने प्रेजेंट पे हावी मत होने दो। Thank you very much. Please like, share and subscribe our own YouTube channel Enjoy English with Bhavya Mam.